साथियों नमस्कार, आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी मेरे द्वारा दी जाती है आप सबों को, किसान बंधुओं को, मछली पालक, मछली से जुड़े किसी भी तरह के व्यवसाय करने वाले को, हमारा निरंतर प्रयास होता है कि कुछ नई जानकारी हम आपको देते रहें, जिससे आपको पल पल पग पग किसी भी समस्या का समाधान मेरे माध्यम से, चाहे वह टेलीफोन के माध्यम से हो, व्हाट्सएप के माध्यम से हो, या फिर मेरे वीडियो देखने के माध्यम से, किसी भी तरह का परेशानी आपका दूर होते रहे या परेशानी आए ही नहीं। इसी सिलसिले में आज का वीडियो हम दोस्तों आपके तालाब के नीचे का जो कीचड़ होता है, मड एरिया होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका तालाब बहुत दिनों तक सूखता नहीं है, पानी सालों दर साल उसमें आप छोड़ देते हैं, उसको सुखा नहीं पाते हैं, पानी निकाल नहीं पाते हैं। बहुत सारे तालाब इस तरह के हैं। उसमें एक प्रॉब्लम आती है अमोनिया गैसेस की प्रॉब्लम, जिससे आपकी मछलियाँ स्ट्रेस में आ जाती है। और जब आप सुबह-सुबह अपने तालाब पर जाते हैं तो आपको पता चलता है कि सारी मछलियाँ आपकी ऊपर आ गई है। यह प्रक्रिया आपको दिखाई देगा सूर्योदय से पहले। मॉर्निंग में आपको अपने तालाब पर विजिट करते रहना चाहिए। जब आप इन्वेस्ट करते हैं मछली पालन में, आप हर समय यह अपेक्षा रखते हैं कि आपको अच्छा खासा प्रोडक्शन मिले, तो फिर आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, तालाब का विजिट करना पड़ेगा। बहुत सारे किसान दोस्त ऐसे हैं, तालाब पर जाते हैं या फिर अपने बड़े पैमाने पर जो मछली का पालन कर रखे हैं, वे एक दो बंदे को रख लिए हैं, अपने दूसरे काम में लगे हुए रहते हैं। उनका बंदा किसी टाइम में जब उनको समय मिलता है उस वक्त अपने तालाब पर वो जाते हैं। परंतु मेरा कहना है कि सुबह सुबह आपको अपने तालाब पर जाना चाहिए, तब एक्चुअल स्थिति पैदा, जो परिस्थिति होता है आपके तालाब में, वह आपको पता चलता है। हम कहना ये चाह रहे हैं कि जब आप सुबह में जाएंगे अपने तालाब पर, अगर तालाब के नीचे का कीचड़ आपका ख़राब हो गया है, यानी तालाब में अमोनिया बढ़ गया है, तो इस परिस्थिति में ऑक्सीजन का शॉर्टेज होगा तालाब में। यह पता कैसे चलेगा? सुबह में जब अपने तालाब पर जाएंगे तो आप पाएंगे कि सारी मछलियाँ ऊपर आ गई हैं। तालाब का नीचे का मिट्टी अगर ख़राब हो गया है, यानी आपके तालाब में अमोनिया गैस बन गया है, मछलियों को बीमारी लगने लगा है, और किसी भी तरह का बीमारी हो सकता है, पाँच छः तरह की बीमारी अमूमन तालाब में मछलियों को परेशान करती है। सबसे पहला तो है कि ऑक्सीजन का कमी हो जाता है, तो आपको सुबह में जब आप तालाब पर जाते हैं उस समय सारी मछलियाँ ऊपर आती है। तो इस परिस्थिति में आपको बायोजियो, यह मेरे कंपनी का प्रोडक्ट है, Zeolite है, बहुत महंगा नहीं आता है, बहुत ही कारगर दवा है, आपको इस दवा का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों जब आप एक दो रुपये प्रति मछली अपने तालाब में मछलियों के लिए आप डालते हैं तो मछलियाँ आपका स्ट्रेस फ्री रहती है। हम जैसा कि देख रहे हैं अभी हमसे कांटेक्ट वालों की संख्या, आप लोग अनेकों तादाद में असंख्य लोग हमसे प्लैंकटॉल मंगवा रहे हैं। आप मंगवा सकते हैं दिए हुए नंबर पे, अच्छा है आप मंगवाइए। लेकिन हम ये कहना चाहेंगे प्लैंकटॉल के साथ साथ जब आप Zeolite का भी प्रयोग करते हैं, जो वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, तो आपकी मछलियाँ स्ट्रेस फ्री रहती है। आपको लगता है कि जब हम प्लैंकटन अपने तालाब में डालेंगे प्लैंकटन काफ़ी मात्रा में बनेगी, ठीक है प्लैंकटन बनता है, लेकिन भोजन, वह प्लैंकटन क्या है, मछलियों का भोजन है, प्राकृतिक भोजन तालाब में तैयार होता है। लेकिन मछलियाँ भोजन तब न करेंगी अच्छी तरह से जब वह स्ट्रेस फ्री होंगी। आपके तालाब में अमोनिया नहीं रहेगा, पीएच लेवल सामान्य रहेगा, ऑक्सीजन लेवल सामान्य रहेगा, किसी भी तरह का टॉक्सिक गैसेस आपके तालाब के बॉटम में नहीं रहेगा। तो इसके लिए आपको Zeolite का प्रयोग करना चाहिए। आप जिस तरह से प्लैंकटन मंगवाते हैं हमसे, आप Zeolite भी मंगवाइए और अपने तालाब में महीना में एक बार तो आपको प्रयोग करना ही पड़ेगा। जब आप निरंतर इस Zeolite का प्रयोग करते रहेंगे, हमारी खुद की कंपनी बायोजियो प्रोडक्ट है, Zeolite है, तो आपकी मछलियाँ काफ़ी स्ट्रेस फ्री रहेंगी। और ग्रोथ में जब आप प्लैंकटन भी डालेंगे, इसमें हाइपर ग्रोथ डालेंगे, तो मछलियाँ वृद्धि करेगी, ग्रोथ होगा उनका। इस बायोजियो का जो दोस्तों काम है वह आपके तालाब के नीचे जो भी नुकसानदेह गैसेज होती है, टॉक्सिक गैसेज होती है, यह दूर करता है जब आप बायोजियो का प्रयोग करते हैं। और यह ग्रेनुअल्स, यह मेरा जो बायोजियो है दोस्तों, यह ग्रेनुअल्स है, दाने में है, मटर की जो दाना होता है उसकी तरह का है। आपको सिर्फ एक एकड़ में दस के जी का प्रयोग करना है, महीना में एक दस के जी एक एकड़ में अवश्य प्रयोग करिए। एक बार आपको प्रयोग करिएगा, सारा नुकसानदेह गैसेज। जब आप तालाब में अनेकों साल से तालाब का पानी आपका सूखता नहीं है, सही ढंग से सूरज का रोशनी नीचे तक नहीं लग पाता है, कभी-कभी होता है आपके तालाब में दस फीट बारह फीट पानी होता है, तो ऐसे पोजीशन में सूरज का रोशनी नीचे तक नहीं जा पाता है, तो दो तरह का समस्या आता है। आपका अमोनिया बनने लगता है तालाब में, फिर प्लैंकटन भी नहीं बन पाता है तालाब में। जब आप Zeolite का प्रयोग करेंगे आपके तालाब में प्लैंकटन भी अच्छी तरह से बनने लगेंगे। Zeolite के प्रयोग से आपके तालाब का पानी काफ़ी बेहतर हो जाएगा, पानी का कंडीशन यह बेहतर कर देता है, जिससे मछलियों को ग्रोथ होने में काफ़ी फ़ायदा होता है। जैसे हम लोगों को स्वच्छ हवा चाहिए, मछलियों को भी प्रॉपर मात्रा में डिसॉल्व ऑक्सीजन, अगर आपका आईएमसी का पालन करते हैं तो आईएमसी मछली डिसॉल्व ऑक्सीजन ग्रहण करती है, तो उनको पानी के अंदर का जो ऑक्सीजन है वह स्वच्छ मिलना चाहिए, प्रॉपर मात्रा में मिलना चाहिए, जितना उनको चाहिए उतना आपके तालाब में डिसॉल्व ऑक्सीजन होना ही चाहिए। तो आपको इसका प्रयोग महीना में एक बार एक एकड़ में दस के जी करना है। Zeolite का प्रयोग करिए। बायोजियो हमारी खुद की कंपनी का बायोजियो है, मंगवाने के लिए दिए हुए नंबर पे आप कॉल करेंगे। मछली का बच्चा चाहिए होगा, दिए हुए नंबर पे आप कॉल करेंगे, आपको बेहतर परिणाम मिलेगा। मछलियों का ग्रोथ काफ़ी बेहतर ढंग से कम समय में होगा। आप एक दो रुपये खर्च करें मेडिसिन पर, फिर देखें ग्रोथ। ट्रेडिशनल फार्मिंग से आप दूर आए, मॉडर्न ज़माना, टेक्निक बढ़ा है, बहुत सारे तरह का प्रोडक्ट मार्केट में आ गए हैं, इसका प्रयोग करिए, बेहतर परिणाम मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।